एक बार की बात है, एक सांप था जो जंगल में रहता था। वह बहुत ही आलसी था और उसे कुछ नहीं करना पसंद था। वह दिन में पेड़ के नीचे पड़ा रहता था और रात में शिकार करता था। एक दिन वह एक बूढ़े चील से मिला। चील ने उसे कहा, बेटे, तुम इतने आलसी क्यों हो? तुम्हें मेरी तरह बड़ी ऊंचाइयों तक उड़ना चाहिए और दुनिया को देखना चाहिए। सांप ने कहा, मैं नहीं उड़ सकता हूं, मैं केवल जमीन पर रेंग सकता हूं। चील ने कहा, तो क्या तुम अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत कर सकते हो? तुम पेड़ों पर चढ़ सकते हो और ऊंची जगहों से दृश्य का आनंद ले सकते हो। सांप ने सोचा कि चील की बात में दम है। उसने फैसला किया कि वह अपने जीवन में कुछ बदलाव लाएगा। उसने अगले दिन से ही कड़ी मेहनत करना शुरू कर दिया। वह पेड़ों पर चढ़ने की कोशिश करता था और जितना हो सके उतना ऊंचा जाता था। शुरुआत में यह बहुत मुश्किल था। वह कई बार पेड़ से नीचे गिर गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह बार बार कोशिश करता रहा और आखिरकार वह पेड़ों पर चढ़ने में सफल हो गया। उसने वहां से आसमान और जमीन को देखा। उसने जंगल, नदी और पहाड़ों को देखा। उसने ऐसा दृश्य कभी नहीं देखा था। वह बहुत खुश हुआ। उसने महसूस किया कि चील सही थी। अगर वह कड़ी मेहनत करता है तो वह कुछ भी हासिल कर सकता है। उसने अपनी आलस्य को छोड़ दिया और अपने जीवन में बदलाव लाया।